हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Vikash पे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग स्पेशली डिस्कस करने वाले हैं आपके UPSC NDA फर्स्ट 2021 के बारे में, जिसके अंदर हम लोग मुख्यतः आपके रिजल्ट के बारे में जानने वाले हैं कि कब तक आपका जो रिजल्ट है वो आएगा, कब तक आने की इसकी संभावना रहेगी। और साथ ही में अगर आपका रिजल्ट आ भी जाता है तो इसका अंदर आपके जो SSB DATES है वो क्या रहने वाली है, आपका SSB कब होगा, कौन से मंथ कर होने की संभावना रहेगी, ये सब जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग लेने वाले हैं। और क्या है इसका लेटेस्ट अपडेट। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपको आपकी एग्जाम से संबंधित अपडेट है वो मिलते रहेंगे अप टू डेट। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं आपके रिजल्ट के बारे में कि आखिर आपका रिजल्ट है वो अभी तक क्यों नहीं आया है और कब तक आपका रिजल्ट है वो आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले डिस्कस करते हैं आपके रिजल्ट अपडेट के बारे में। तो फ्रेंड्स, आपकी nda exam है वन दो हज़ार इक्कीस की, वो हाल ही में अप्रैल मंथ के अंदर कंडक्ट हुई है। तो अप्रैल महीने के अंदर आपकी nda exam कंडक्ट हुई थी, लेकिन आपका मई अभी चल रहा है लास्ट वीक, तो अभी तक इसका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर्ड नहीं हुआ है। तो क्या है इसका रीज़न? तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं इसका पैटर्न क्या है पिछले साल का, कि जब भी आपकी एग्ज़ाम होती है तो एग्ज़ाम से लगभग 40 से 45 यानी 40 to 45 days after your examination आपका जो रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो ऐसे में अभी इसका टाइम हो चुका है रिज़ल्ट आने का, तो आपका जो रिज़ल्ट है वो जून के फर्स्ट वीक के अंदर आने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। तो फाइनली आज आपका हो चुका है अट्ठाईस मई, तो आने वाले पाँच से सात दिनों के अंदर आपको nda exam का जो रिज़ल्ट है वो देखने को मिल सकता है। और इसकी जो संभावना आपके रिज़ल्ट की आने वाले पाँच से सात दिनों के अंदर वो रहेगी 99.9%। जैसा कि पिछले साल का ट्रेंड था कि जब भी आपकी एग्ज़ाम हुई है उसके लगभग 40 से 45 दिन बाद में आपका रिज़ल्ट वो डिक्लेयर कर दिया जाता है। अब बात करते हैं कि अगर आपका रिज़ल्ट जून फर्स्ट वीक के अंदर अगर डिक्लेयर हो जाता है तो अब बारी आती है इसके अंदर आपके एसएसबी की, कि आखिर इसका जो एसएसबी है, SSB DATES वो क्या रहने वाली है, कौन से मंथ के अंदर आपका एसएसबी कंडक्ट हो सकता है। अब जानते हैं इसके बारे में जानकारी। SSB DATES तो फ्रेंड्स फिलहाल इसके जो रिजल्ट है वो आने की संभावना मैंने बताई आपको कौन सी, जून फर्स्ट वीक। तो इसकी संभावना फ़िलहाल 99.9 यही बताई जा रही है। अगर आपका जो रिजल्ट है वो जून फर्स्ट वीक के अंदर आता है तो आपका जो SSB DATES है वो फ़िलहाल अभी जो सिचुएशन है आपके सामने आप सभी जानते हैं, तो फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि लगभग आने वाले दो से तीन मंथ के अंदर, दो से तीन महीने के बाद में ही आपका एसएसबी कंडक्ट हो, हो सकता है। फ़िलहाल इसकी यही पॉसिबिलिटी है, क्योंकि अगर आपने अभी तक पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे देख सकते हैं कि आपकी जो स्पेशली UPSC CSE prelims examination है 2021 की, वो होने वाली थी अभी सत्ताईस, सत्ताईस जून को, लेकिन इस एग्ज़ाम को भी पोस्टपोन कर दिया गया है। अब UPSC CSE prelims examination है वो 27 जून को न होकर के अब कब होगी, 10 अक्टूबर 2021 को। तो आप देख सकते हैं कि इस प्रीलिम्स एग्जामिनेशन को भी आगे पोस्टपोन कर दिया गया है। और साथ ही में सीएसई जो 2020 का था, प्री मेंस हो चुका था, इनका इंटरव्यू बाकी था 2020 वाले बैच के अंदर। तो आगे जो इंटरव्यू वगैरह होने वाले थे इनको भी पोस्टपोन ऑलरेडी कर दिया गया है। तो ऐसे में आपने देखा होगा कि अधिकतर एग्ज़ाम जो कि अभी होने वाली थी 2-3 मंथ के अंदर, जो कि एग्ज़ाम UPSC के द्वारा कंडक्ट करवाए जाने वाले थी, उन सभी को पोस्टपोन ऑलरेडी कर दिया गया है। और हाल ही में आपका जो रिजल्ट है ये भी आने वाला है, इसकी भी आने की संभावना रहेगी लगभग आने वाले 5 से 7 दिनों के अंदर। लेकिन जो इसका एसएसबी है वो थोड़ा लेट हो सकता है। एसएसबी जो आपका होता है वो थोड़ा लेट हो सकता है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन है। इसका रीज़न आप सभी जानते हैं। तो लगभग 2 से 3 मंथ बाद में ही आपका एसएसबी है वो होने की संभावना रहेगी। फिलहाल इसकी यही पॉसिबिलिटी है। मैंने आपको बता दिया है कि ड्यू टू कोविड नाइन्टीन है, फिलहाल UPSC के द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट है वो करवाए जाने वाले थे भी आने वाले दो से तीन मंथ, दो से तीन मंथ के अंदर उन सभी को ऑलरेडी पोस्टपोन कर दिया गया है। तो आपका एसएसबी भी आने वाले 2 से 3 मंथ बाद में ही कंडक्ट हो सकता है। अभी इसका जो रिजल्ट है वो ऑफिशियली, ऑफिशियली जो रिजल्ट है वो अभी तक नहीं आया है। तो जैसे ही कुछ इसका ऑफिशियली अपडेट मिलता है तो आपको वीडियो के माध्यम से वो अपडेट कर दिया जाएगा। तो तब तक के लिए आप थोड़ा वेट कीजिएगा, आपका रिजल्ट है वो आने ही वाला है।
तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये हमारा वीडियो? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही में इसे शेयर भी कीजिएगा और इस चैनल के ऊपर अगर आप पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.